Hello friends, welcome to my channel. Rasgulla हम सब की फेवरेट है, पर इसे घर पर बनाना थोड़ा मुश्किल है। पर आज मैं आप लोगों के साथ कुछ टिप्स और ट्रिक्स शेयर करूंगी, जिससे आप भी आसानी से घर पर हलवाई जैसा सॉफ्ट और स्पंजी Rasgulla बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने मोटी तली वाली पतीले में डेढ़ लीटर गाय का दूध लिया है। आप भी कोशिश करें कि गाय का दूध लें, क्योंकि इसका छेना सॉफ्ट निकलता है, जिससे हमारे रसगुल्ले सॉफ्ट बनेंगे। दूध को मैं उबाल आने तक गर्म करूँगी। दूध को हम लगातार चलाते हुए उबालेंगे ताकि ये नीचे से लगे नहीं। दूध में उबाल आ गई है। अब मैं गैस ऑफ कर दूंगी और इसे पाँच मिनट तक ठंडा होने दूंगी। पाँच मिनट हो गए हैं, हमारा दूध थोड़ा ठंडा हो गया है। अब यहाँ मैंने दो नींबू का रस लिया है। मैं इसमें चार टीस्पून हल्का गर्म पानी डाल दूंगी। पानी को मैं नींबू के रस में अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब इसे हम दूध में थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। आप चाहे तो यहाँ नींबू की जगह विनेगर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर नींबू सबके पास अवेलेबल होता है, इसलिए मैं दूध को नींबू से फाड़ रही हूँ। ये देखिए हमारा दूध फटना शुरू हो गया है। अगर आपका दूध नहीं फट रहा तो आप इसे दोबारा गैस पर रखकर हल्का गर्म कर सकते हैं। ये देखिए हमारा दूध अच्छे से फट गया है। अब हम इसे छान लेते हैं। मैं एक छन्ने में मलमल का कपड़ा रख दूंगी और छेना को छान लूँगी। इसके बाद छेना को मैं ठंडे पानी से अच्छे से धो दूंगी, जिससे नींबू का खट्टापन चला जाए। इसके बाद मैं इसे घुमाते हुए निचोड़ लूँगी। यहाँ मैं छेना को दो कप ठंडे पानी से दोबारा धो रही हूँ ताकि इसमें नींबू का खट्टापन बिल्कुल भी ना रहे। इस पानी को भी हम निचोड़ लेंगे। यहाँ मैं पानी को दो तीन बार घुमाते हुए निचोड़ रही हूँ ताकि इसमें एक्स्ट्रा पानी ना रहे, नहीं तो हमारे रसगुल्ले स्पंजी नहीं बनेंगे। फ्रेंड्स, आप इस छेना वाले पानी को फेंके नहीं, ये काफ़ी न्यूट्रिशियस है। इसका इस्तेमाल आप आटा लगाने में, सब्जी बनाने में और दाल बनाने में कर सकते हैं। छेना को मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी।
अब मैं छेना को हाथ की सहायता से क्रम्बल कर लूँगी। देखिए, छेना से पानी अच्छे से निकल गया है। अगर इसमें थोड़ा भी पानी रह जाएगा तो हमारे रसगुल्ले अच्छे नहीं बनेंगे। छेना को मैं पाम की सहायता से प्रेस करूँगी। ये देखिए, हमें इसे इस प्रकार प्रेस करना है। कुछ देर बाद ये देखिए, हमारा छेना स्मूथ होना शुरू हो गया है। हमें इसे ज़ोर ज़ोर से प्रेस नहीं करना है, हम इसे हल्के हाथों से प्रेस करेंगे। Rasgulla बनाने का ये सबसे क्रूशियल स्टेज है। अगर हमारा छेना अच्छे से स्मूथ नहीं होगा तो हमारे रसगुल्ले अच्छे नहीं बनेंगे। इसलिए हम यहाँ इसे हल्के हाथों से कुछ देर और प्रेस करेंगे ताकि ये पूरी तरीके से स्मूथ हो जाए। ये देखिए, हमारा डो बिल्कुल सॉफ्ट और स्मूथ हो गया है, बिल्कुल आटे की डो की तरह। हमारा डो जितना स्मूथ और सॉफ्ट होगा, रसगुल्ले उतने सॉफ्ट और स्पंजी बनेंगे। रसगुल्ले में क्रैक्स बिल्कुल भी नहीं होंगे। ये देखिए, हमारा डो ना ही बर्तन में चिपक रहा है और ना ही हाथ में। ये देखिए, हमारा परफेक्ट डो तैयार है। अब हम इसके गोले बनाएंगे। हम डो को पहले दो भागों में कट कर लेंगे, उसके बाद हम इसके नींबू के साइज़ के गोले बना लेंगे। सभी गोले यहाँ एक बराबर साइज़ के होने चाहिए। अब हम दोनों हाथ की सहायता से इसके बॉल्स बनाएंगे। ये देखिए, हमें इस प्रकार के बॉल्स बनाने हैं। इसमें क्रैक्स बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। अगर इसमें क्रैक्स होंगे तो चाशनी में डालने पर ये फट जाएंगे। इसी प्रकार मैं सभी बॉल्स बना लूँगी। ये देखिए, हमने सारे बॉल्स बना लिए हैं। इसमें क्रैक्स बिल्कुल भी नहीं है। चलिए अब इसे पकाते हैं। यहाँ एक कढ़ाई में मैंने दो कप चीनी ली है।
मैं इसमें चार कप पानी डाल दूँगी। अब मैं गैस ऑन कर दूँगी और हाई फ्लेम पर उबाल आने दूँगी जब तक चीनी मेल्ट हो जाए। फ्रेंड्स, आप मेरी रेसिपीज़ Facebook पर भी देख सकते हैं, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और हाँ, अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियोस को लाइक करें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। पानी में उबाल आ गया है और चीनी भी अच्छे से मेल्ट हो गई है। अब मैं इसमें एक एक करके बॉल्स डाल दूँगी। हमें इसे एक साथ नहीं डालना है, अलग-अलग डालना है ताकि रसगुल्ले आपस में चिपके नहीं। इस समय मैं गैस की फ्लेम हाई रखी हुई हूँ। रसगुल्ले को हम हाई फ्लेम पर लगभग पाँच से सात मिनट तक पकाएंगे। रसगुल्ले को हाई फ्लेम पर पकाते हुए लगभग सात मिनट हो गए हैं। ये साइज़ में अब डबल हो गए हैं। मैं इसे पलट दूंगी ताकि ये सभी ओर से अच्छे से पक जाए। देखिए रसगुल्ले का कितना बढ़िया कलर आया है और देखने में भी ये काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। पलटने के बाद मैं इसे हाई फ्लेम पर पाँच मिनट और पका लूँगी। मैं इसे इस प्रकार से ढक दूँगी ताकि इसमें झाग बने। यहाँ झाग बनना ज़रूरी है, तभी रसगुल्ले के ऊपरी लेयर पकेंगे। यहाँ चाशनी गाढ़ी हो रही है, इसलिए मैं दो से तीन टीस्पून गर्म पानी डाल दूँगी। इसके बाद मैं इसे ढक दूँगी, लगभग पाँच से सात मिनट तक पकने दूँगी। लगभग सात मिनट बाद ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे रसगुल्ले बनकर तैयार हैं। देखिए हमारे रसगुल्ले कहीं से भी नहीं फटे हैं और काफ़ी सॉफ्ट और स्पंजी बने हैं। अगर आप मेरे बताए हुए स्टेप्स फॉलो करेंगे तो आपके रसगुल्ले भी ऐसे सॉफ्ट और स्पंजी बनेंगे। अब मैं गैस ऑफ कर दूंगी और इसे लगभग सात से आठ घंटे के लिए छोड़ दूंगी ताकि रसगुल्ले ठंडे हो जाएं। आप चाहे तो रसगुल्ले के रूम टेम्परेचर तक आने के बाद इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। लगभग सात से आठ घंटे बाद हमारे रसगुल्ले सर्व करने के लिए तैयार हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं कि आपके रसगुल्ले कैसे बने। मैं फिर मिलती हूँ एक नए रेसिपी के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इस लजीज रेसिपी का आनंद उठा सकें।